बस्पा द्वारा मिशन 2022 के लिए अयोध्या से ब्राहमन संगोष्ठी की शुरूआत करने के साथ ही यह चर्चा गर्म हो गई है कि क्या बस्पा भी भाजपा और अन्नि सियासी दलों की तर्जपर नरम हिंदुत्व के रास्ते पर आ गई है? कमो बेशुस के ब्राहमन संमेलनू के समय और स्थान में अयोध्या, मतुरा और वारानसी के शामिल होने और अयोध्या में रामलला के दर्शन के साथ संमेलन की शुरूआत करने को लेकर ऐसे सवाल उठना लाजमी है। वर्ष दो हजार साथ में ब्राहमनों के साथ ही क्षत्रियों को संग लेकर बस्पा अपने बल्बूते सत्ता रूर हुई थी। वक्त के साथ उसकी सोशल अंजिनीरिंग की धार भोतरी हो गई। विधान सभा चुनाव 2017 में बहुजन समाज पार्टी के वोट बैंक में वर्ष 2007 की तुलना में 8.2 फीसदी की गिरावट हो गई। यह क्रमश वर्ष 2012 में 25.95 फीसदी रहा था और वर्ष 2017 में 22.23 फीसदी के साथ सिर्फ 19 सीटे आई थी। बस्पा ने अब भोट पतिशत बढ़ाने के मद्देंजर ही 75 जिलों में ब्राहमन संगोश्ठिया करने का फैसला किया है। इसके तहत मथुरा, काशी और प्रयाग राज में कारिक्रम होंगे। ऐसे में बस्पा के वरिष्ठ नेताओं द्वारा आयोध्या में रामलला के दर्शन करने की तरह ही अन्यमंदिरों में भी दर्शन कर कारिक्रम शुरू करें तो हैरत नहीं। राजनीतिक विशलेशक पूरवाई जी अरुन कुमार गुपता कहते हैं बस्पा को यह बखुबी एहसास हो चुका है कि बिनाबेज वोट बैंक में अन्यमत दाताओं को जोड़े उसका सत्ता हासल करना मुश्किल है। लिहाज अब यह नरम हिंदुत्वया यूं कहें ब्राहमन वोट कार्ड खेल कर भाजपा के वोटों में सेंदमारी की कोशिश की जा रही है। गौर तलब है कि सपा मुख्या अखिलेश यादव कुछ दिन पहले ही चित्रकूट के दोरे पर गए थे। उन्होंने वहां मंदिरों के दर्शन किये और परिक्रमा भी की। अखिलेश कहते रही हैं कि राम भाजपा के ही नहीं हैं बलकि उनके तो राम और कृष्ण दोनो हैं। अपने वोट बैंक के साथ ही ब्राह्मनों को जोडने के लिए उन्होंने भी ब्राह्मन नेताओं को टिकट दिये। यही नहीं परशूराम जयनती का भी पार्टी मुख्यालय में आयोजन करवा कर उन्होंने संदेश देने की कोशिश की। कुछ इसी तरज पर प्रि 2022 के परिणाम बताएंगे।